Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं सपना बाबुल का विदाई। तो फ्रेंड्स, आप आगे देखेंगे बाबूजी के आने से शिवानी डर जाती है, लेकिन जब वो चले जाते हैं तो वो ठंडी सांस लेती है। इधर रागिनी कहती है कि शिवानी, तुम अनमोल जी का ध्यान तो रखोगी? तो वो कहती हाँ। इधर दोनों दुल्हन तैयार होकर आ जाती हैं और अनमोल से बाबूजी पूछते हैं कि क्या बात है अनमोल जी, आज आप बहुत थके थके से लग रहे हैं। तो अनमोल कहता है कि मैंने अपने पावर ऑफ अटॉर्नी अपने मैनेजर को दी थी, लेकिन उसने धोखे से सारी अपने नाम पे कर ली। अब मेरे पास कुछ भी नहीं है। अब तुम्हें मेरे साथ भावनाओं के साथ साथ तुम्हें पैसे से भी मेरा साथ देना पड़ेगा। तो शिवानी एकदम से घूंघट हटाती है, वो कहती है कभी नहीं, मैंने तुम तुमसे शादी के लिए इसलिए हाँ किया था क्योंकि मैं इसलिए तुमसे शादी करना चाहती, तुम्हारे पास पैसा है। अब जो तुम्हारे पास कुछ नहीं है तो मुझे नहीं तुमसे शादी करनी है। और तुम्हें और कोई रह ही नहीं गया था प्रॉपर्टी नाम करने के लिए। अरे तुम मेरे नाम पे करते ना, तो मेरे नाम पे क्यों नहीं की? और फिर शिवानी अनमोल को बहुत सुनाती है। अनमोल कहता है कि मैंने पहले ही तुम्हारी बातें सुन ली थी। और फिर शिवानी कहती है मुझे नहीं करनी तुमसे शादी, मैं किसी भिखारी से शादी नहीं कर सकती। और इतना कहकर वो चली जाती है। अब अनमोल रागिनी को बुलाता है, वो कहता है रागिनी जी, मुझे पता है कि आप मुझे सुन रही हैं और आप जहाँ पर भी हैं आप यहाँ आ जाइए। अनमोल के बुलाने पर रागिनी दौड़ती हुई आ जाती है और वो अनमोल के पास आकर कहती है अनमोल जी आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, प्रॉपर्टी नहीं रही तो क्या हो गया, ये घर भी तो आपका ही है, आप आप इस घर के बेटे हो, इस घर का हिस्सा हो और मैं हूँ ना आपके साथ। और आज प्रॉपर्टी नहीं है तो क्या हो गया, ये सब तो चलता रहता है बिजनेस में, नफ़ा नुकसान। तो अनमोल कहता है कि आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मेरा कुछ नुकसान नहीं हुआ है और मैंने छोटा सा झूठ बोला था और जिसका समय आ गया है, अब मैं सच आप लोगों को बता दूँ। शिवानी का सच सबके सामने लाने के लिए मैंने ये झूठ बोला था, अब समय आ गया है कि मैं सब कुछ बता दूँ। और वो ये है कि मैंने कुछ खोया नहीं है, मैं सिर्फ झूठ बोल रहा था और मैंने आप लोगों की बातें सुन ली थी। शिवानी मुझसे प्यार नहीं करती, मेरी प्रॉपर्टी से प्यार करती थी। और इधर आलेख फिर रागिनी से कहता है कि रागिनी तुमने हम लोगों के लिए बहुत जी लिया, अब तुम अपने लिए जियो। और अनमोल रागिनी का हाथ में हाथ देकर भी फिर उधर शादी के लिए फेरे शुरू होते हैं। और पहले यहाँ पे रागिनी और अनमोल फेरे लेते हैं। जब उनके फेरे हो जाते हैं और मालती और बीनू फूल डाल रहे होते हैं, फेरे होने के बाद फिर पंडित जी कहते हैं कि अब आप लोग लीजिए। फिर साक्षी और आलेख भी फेरे लेते हैं और दोनों की शादी संपन्न हो जाती है। पूरा परिवार खुशी-खुशी।